भारत की भूमी पर आँख उठा कर देखने वालों को करारा जवाब मिला है भारत मित्रता निभाना जानता है तो आँख में आँख डाल कर देखना और उचीत जवाब देना भी जानता है हमारे वीर सैनिकों ने दिखा दिया है कि वो कभी भी मा भारती के गवरों पर आँच नहीं आने जाएंगे साथियों लदाक में हमारे जो वीर जवान शहीद हुए हैं उनके शावरिय को पुरा देश नमन कर रहा है स्रधांजली दे रहा है पुरा देश उनका कृतग्या है उनके सामने नतमस्तक है इन साथियों के परिवारों के तरह ही हर भारतिय इने खोने का दर्द भी अनुहो कर रहा है अपने वीर सपुतों के बलिदान पर उनके परिजनों में गर्व की जो भावना है देश के लिए जो जज़बा है यही तो देश की ताकत है आपने देखा होगा जिनके बेटे शहीद हुए वो माता पिता अपने दूसरे बेटों को भी घर के दूसरे बच्चों को भी सेना में भेजने की बात कर रहे हैं बिहार के रहने वाले शहीत कुंदरकुवार के पिताजी के शब्दतों कानों में गूंज रहे हैं वो कह रहे थे अपने पोतों को भी देश की रक्षा के लिए सेना में भेजूंगा यही होसला हर शहीत के परिवार का है वास्तों में इन परिजनों का त्याग पुझनी है। भारत माता की रक्षा के जिस संकल्प से हमारे जवानों ने बलिदान दिया है। उसी संकल्प को हमें भी जीवन का धे बनाना है। हर देश वासी को बनाना है हमारा हर प्रयास इसी दिशा में होना चाहिए जिससे सीमाओं की रक्षा के लिए देश की ताकत भड़े देश और अधिक सक्षम बने देश आत्मनिरभर बने यही हमारे शहीदों को सच्ची सद्धानले भी होगी मुझे असम से रदिनी जी ने लिखा है कि उन्होंने पुर्वी लदाक में जो कुछ हुआ वो देखने के बाद एक प्रण लिया है प्रण ये कि वो लोकल ही खरिदेंगे इतना ही नहीं लोकल के लिए वोकल भी होगी ऐसे संदेश मुझे देश के हर कौने से आ रहे हैं बहुत से लोग मुझे पत्रा लिख कर बता रहे हैं तो वो इस और बढ़ चले हैं इसी तरह तमिन्नाडु के मदुरई से मोहन रामामूर्थी जी ने लिखा है तो वो भारत को डिफेंस के ख्षेतर में आत्मंदेर भर बनते हुए देखना चाहते हैं साथियों आजादी के पहले हमारा देश डिफेंस सेक्टर में दुनिया के कई देशों से आगे था हमारे यहां अनेको ओर्डिनेंस फेक्टरिया होती थी उस समय कई देश जो हमसे बहुत पीशे थे वो आज हमसे आगे हैं आजादी के बाद डिफेंस सेक्टर में हमें जो प्रयास करने चाहिए थे हमें अपने पुराने अनुभावों का जो लाव उढ़ाना चाहिए